More on natural disaster के बारे में बात करते हैं, यानी कि कुदरती आफात के बारे में हम डिस्कस कर रहे थे, जिसमें से अर्थक्वेक्स को हमने यहाँ पर स्टार्ट किया था कि ये क्या है। एक सडन वायलेंट शेकिंग होती है ग्राउंड ऑफ the earth, यानी कि इनर साइड से ये अराइज होती है, स्टार्ट होती है और कॉज करती है बहुत सारी डिस्ट्रक्शन को। और हमने कहा था ये फोर्सफुल शेकिंग भी कहलाती है। इसकी शिद्दत को मेजर करने के लिए रिक्टर स्केल को यूज़ किया जाता है और उसकी रेंज होती है वन से टेन तक। अर्थक्वेक को रिगार्ड किया जाता है, कंसिडर किया जाता है मोस्ट डिस्ट्रक्टिव फिनोमेना। और भी कुदरती आफात जो हैं वो बहुत ज़्यादा हार्मफुल होती हैं, लेकिन इसको कंसिडर किया गया है कि ये सबसे ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव है। जब भी किसी ख़ास एरिया में क्या होता है, अर्थक्वेक आता है तो वहाँ डर खौफ पैदा हो जाता है। इसके अलावा बहुत ज़्यादा तबाही लेकर आता है, जैसे कि हमें फ़िज़िकली नज़र आ रही है यहाँ पर बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्शन हो गई है। इसके अलावा इससे बहुत ज़्यादा लोग जो हैं वो मुतासर होते हैं, सफरिंग्स बहुत ज़्यादा होती हैं। अर्थक्वेक के अंदर जो कि एक कुदरती आफत है, इसमें ख़ास बात ये पाई जाती है कि आफ्टर शॉक्स भी आते हैं, यानी कि बाद के भी हल्के से झटके जो हैं वो ज़लज़ले के महसूस होते रहते हैं, तो उसको कहते हैं आफ्टर शॉक्स। बाकी कुदरती आफात में क्या होता है कि एक दफ़ा वो आफत आ गई तो फिर ख़त्म हो जाती है, लेकिन ज़लज़ले में ये होता है कि ज़लज़ला जब ख़त्म भी हो जाए तो फिर उसके बाद भी क्या होते हैं, आफ्टर शॉक्स आते रहते हैं। और इसमें एक अमूमी बात है कि स्प्लिट ऑफ ग्राउंड अपार्ट, ये वाली चीज़ बहुत ज़्यादा नज़र आती है, यानी कि अगर हम ज़मीन के अंदर देखें तो दरारें पड़ जाती हैं, आपस में वो जुड़े हुए नहीं रहते बल्कि अलहदा अलहदा हो जाते हैं। अब होता क्या है कि हमारी अर्थ जो है वो डिफरेंट प्लेट्स पे जो है मुश्तमिल है, जैसे कि हम यहाँ पर देख रहे हैं पैसिफिक प्लेट है, यहाँ पर नॉर्थ अमेरिकन प्लेट है, साउथ अमेरिकन प्लेट है, अफ्रीकन प्लेट है, ये सारी इस तरह से यहाँ यूरेशियन प्लेट है और यहाँ पर इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट है और ये वाली सारी जो है एंटार्क्टिक प्लेट है। ये सेवन प्लेट्स हैं और जब ये प्लेट्स क्या करती हैं, एक दूसरे के अगेंस्ट मूव करती हैं, यानी कि फॉर एग्जांपल अगर ये अफ्रीकन प्लेट यहाँ पर थोड़ा सा मूव करी है और एंटार्क्टिक इस तरफ को जा रही है, तो इन दोनों की मूवमेंट से क्या प्रोड्यूस होती है, फ्रिक्शन। जैसे हम हाथों को भी रगड़ते हैं तो हम देखते हैं कि क्या होती है, या एक किताब को दूसरी किताब के ऊपर भी अगर हम एक दूसरे के ऊपर स्लाइड करते हैं तो एक उनमें वाइब्रेशन सी प्रोड्यूस होती है, या हम कहते हैं कि वो एक दूसरे से जब वो मूव करते हुए अगेंस्ट एक दूसरे के ऑपोजिट डायरेक्शन में जा रही होती हैं तो फ्रिक्शन प्रोड्यूस होती है। इसी तरह से इन प्लेट्स के एक दूसरे के ऑपोजिट मूव करने से क्या होता है, फ्रिक्शन प्रोड्यूस होती है और जाइंट शॉक्स जो हैं वो लगते हैं। और इस तरह से जाइंट शॉक्स की क्या प्रोड्यूस होती हैं, वेव्स प्रोड्यूस होती हैं जो पूरे नीचे यानी कि ग्राउंड स्टेट यानी कि नीचे वाली तह से लेकर ऊपर तक जो है वो सतह, ज़मीन की सतह तक आ जाती हैं। तो ये जितनी भी शॉक वेव्स होती हैं ये क्या करती हैं, ये अपवर्ड मूव करती हैं, सरफेस की तरफ आती हैं और इसकी वजह से क्या होता है, ज़लज़ला आता है, अर्थक्वेक आता है। जैसे इस तस्वीर में हम देख रहे हैं कि डिफरेंट हमें अर्थक्वेक के जो है वो अर्थ की सरफेस के साथ जो चेंजेस आते हैं वो दिखाए गए हैं। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि एक पार्ट है हाइपो सेंटर। हाइपो का मतलब होता है अंदर की कोई चीज़, और एक नज़र आ रहा है एपी सेंटर, सरफेस के ऊपर की तरफ जो सेंटर होता है अर्थक्वेक के आने का, यानी कि जिस तरह हम कहते हैं कि अक्सर जब न्यूज़ में सुना जाता है तो हम कहते हैं कि ज़लज़ले का मरकज़ जो है वो इतने रेक्टर स्केल पे जो है वो उसकी शिद्दत थी। तो एपी सेंटर का मतलब ये है कि अर्थक्वेक का सेंटर जो है वो जो सरफेस के ऊपर है, ज़मीन की सतह के ऊपर है। इसको यहाँ हम डिफाइन भी कर रहे हैं कि एपी सेंटर वो वाला पॉइंट होता है, the epicentre is the point on the earth surface, surface के ऊपर ये एक पॉइंट है जो वर्टिकली अबव the hypocentre पे वाक़ होता है, यानी कि ये जो फोकस है या इसका मरकज़ है ग्राउंड में या सरफेस से अंदर की तरफ जब हम जाते हैं अर्थ के निचले हिस्से की तरफ, तो वहाँ पर जो सेंटर होता है अर्थक्वेक का उसको हाइपो सेंटर या फोकस कहते हैं। तो उसके एन ऊपर जो होता है, यानी कि यहाँ पर वर्टिकली अबव पॉइंट जो क्रस्ट के ऊपर मौजूद होता है और वहीं से सिस्मिक रप्चर जो है वो स्टार्ट होता है, यानी कि ज़मीन का ये जो हिस्सा है वो आपस में अलहदा अलहदा हो जाएगा और यहाँ से टूटना शुरू हो जाएगा। रप्चरिंग का मतलब ये है कि उनमें दरार पड़ जाएगी। अब ये दो तरह से हो सकता है कि यहाँ पर हम देख रहे हैं कि एक सरफेस जो है वो ऊपर चली गई है और एक सरफेस जो है वो कदरे नीचे आ गई है। तो यहाँ पर ये वाला जो हम रीजन देख रहे हैं ये नीचे आ गया है और ये ऊपर चला गया है। बाज़ औक़ात ये होता है कि ये दाएं बाएं भी मूव कर जाता है, यानी कि ये वाला रीजन इस तरफ को मूव कर गया है और इसके साथ वाला जो था वो स्लिप करके दूसरी तरफ को मूव कर गया है। हाइपोसेंटर को भी यहाँ बताते चलते हैं कि हाइपोसेंटर क्या है। वो पॉइंट है, point within the earth where an earthquake rupture starts. Earthquake का रप्चर जहाँ से ग्राउंड के अंदर से, यानी कि ज़मीन के अंदरून वाले हिस्से से स्टार्ट होता है, उसको हाइपोसेंटर कहते हैं। और फॉल्ट प्लेन क्या है, जब ये दो हिस्से अलहदा अलहदा होके ये ऊपर वाला हिस्सा हमें ज़मीन का नज़र आ रहा है, मिट्टी मिट्टी नज़र आएगी, तो उसको फॉल्ट प्लेन कहते हैं। ये जो हाइपोसेंटर है यहीं से अर्थक्वेक की वेव्स जो हैं वो प्रोड्यूस होती हैं और ये वेव्स सतह तक जो है वो आती चली जाती हैं और ये वेव्स जो है या हम कहते हैं कि वेव स्प्रेड करती हुई एपी सेंटर तक पहुंच जाती हैं। इसी तरह से अर्थक्वेक जो है वो समंदरों के अंदर भी आता है।
अगर सी के अंदर अर्थक्वेक हो तो वो क्या कॉज करता है? वो सुनामी कॉज करता है। बिल्कुल ऐसी ही तबाही जो ज़मीन के हिस्से में आई है अर्थक्वेक होने की वजह से, तो जब सी वाटर के अंदर इस तरह से अर्थक्वेक या झटके महसूस होते हैं तो सुनामी उसको नाम दिया जाता है और वो भी बहुत ज़्यादा तबाहकुन होता है। इसके अलावा बात करें स्टॉर्म्स की, यानी कि तेज़ तूफ़ान जो आते हैं, तो जैसे कि हम तस्वीर में देख रहे हैं बहुत ज़्यादा हैवी रेन होती है इसमें, इसके साथ साथ मॉइस्चर होता है एयर में। इसके अलावा हेलिंग होती है, यानी कि ओले बरसते हैं और लाइटनिंग बहुत ज़्यादा होती है, यानी कि बिजली हम देख रहे हैं कि बहुत ज़्यादा यहाँ पर चमक रही है। आम तौर पे यही इन स्टॉर्म्स में होता है जब ये तूफ़ान और तेज़ आंधी की वजह से बारिश भी साथ में हो रही होती है और बिजली भी चमक रही होती है। और समटाइम्स ऐसे भी होता है कभी कभार इसी में तूफ़ान आते हैं, टोर्नेडोज़ आते हैं, यानी कि हवाओं का गोल गोल घूमना जो बहुत ज़्यादा ख़तरनाक साबित होती हैं। और ये तमाम जो है क्या कॉज करते हैं? डिस्ट्रक्शन कॉज करते हैं, यानी कि तबाहकुन होते हैं इंसानी ज़िंदगी के लिए, इसके अलावा भी लिविंग थिंग्स के लिए। इसके अलावा वेदर में ये डिस्ट्रक्शन हो जाती है, यानी कि मौसम इसकी वजह से ख़राब हो जाता है और लाइफ्स ऑफ लिविंग थिंग और जो प्रॉपर्टी होती है लोगों की, ये दोनों रिस्क पे होते हैं, यानी कि उन दोनों को क्या है, ख़तरा है इन तूफ़ानों में, क्योंकि बहुत तेज़ हवा चलती है, ओलेबारी हो रही होती है, इसके अलावा बिजली चमक रही है और तूफ़ान तेज़ी से आ रहा होता है, तो ये सब चीज़ें मिलके क्या करती हैं, डिस्ट्रक्शन कॉज करते हैं। इसके अलावा इसके नेगेटिव इम्पैक्ट में क्या आ जाता है, फ्लडिंग आ जाती है, यानी कि सैलाब आ जाते हैं, दरख्त गिर जाते हैं, फॉलन ट्रीज, रोड्स जो हैं वो ब्लॉक हो जाती हैं। इसके अलावा कम्युनिकेशन सिस्टम जो है वो ब्रेक हो जाता है, इलेक्ट्रिसिटी डिस्ट्रक्शन भी आ जाती है, यानी कि बिजली का निज़ाम भी दरहम बरहम हो जाता है। तो आज हमने स्टडी किया More on Natural Disasters के बारे में।